हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों को स्टडी Syllabus में। देखिए दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए मॉडल सूट मॉडल सेट टू यानी कि नेट पर का क्वेश्चन लेकर आया हूँ। ठीक है दोस्तों, देखेंगे क्वेश्चन नंबर एक। क्वेश्चन नंबर वन है, अंतर प्रजातीय प्रजनन से बना जंतु है। अंतर प्रजातीय प्रजनन से बना जंतु है तो अंतर प्रजाति से बना जंतु खच्चर है। ठीक है दोस्तों, अंतर प्रजनन से कौन सा जंतु बना है? तो खच्चर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे कि क्वेश्चन नंबर टू है, एंटीबायोटिक शब्द सर्वप्रथम प्रयोग किया गया। एंटीबायोटिक शब्द सर्वप्रथम का प्रयोग किया गया दोस्तों, प्रयोग किया गया किसके द्वारा ना, यही ना, तो बुशमैन के द्वारा, बॉक्समैन बॉक्समैन के द्वारा। ठीक है, बॉक्समैन के द्वारा जो है एंटीबायोटिक शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, तीन नंबर। तीन नंबर क्वेश्चन है, सिट्रिक अम्ल का उत्पादन होता है। सिट्रिक अम्ल का उत्पादन होता है तो अस्परजिलस से, अस्परजिलस से, एस्परजिलस से होता है सिट्रिक अम्ल का निर्माण। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हम लोग चार नंबर क्वेश्चन में चलेंगे। चार नंबर क्वेश्चन है हमारा, चार नंबर क्वेश्चन हो गया साइनोबैक्टीरिया। साइनोबैक्टीरिया का प्रयोग जैव उर्वरक के रूप में खेतों में किया जाता है। तो किसका खेत में किया जाता है? तो धान के खेत में। साइनोबैक्टीरिया का उपयोग जैव उर्वरक के रूप में खेतों में किया जाता है तो धान के खेतों में किया जाता है। उसके बाद पाँच नंबर क्वेश्चन है हमारा, जैव गैस उत्पादन में प्रयुक्त जीवाणु समूह है। तो जैव गैस उत्पादन में प्रयुक्त समूह जीवाणु है, तो क्या है इसका आंसर दोस्तों? तो पाँच का आंसर हो गया मेथेनोजेन। क्या हो गया? मेथेनोजेन। उसके बाद देखेंगे छह नंबर क्वेश्चन, विटामिन बी बारह का उत्पादन किया जाता है। विटामिन बी बारह का उत्पादन परोपियोनी बैक्टीरियम द्वारा, परोपियानो पियानो बैक्टीरियम द्वारा। किसके द्वारा किया जाता है? तो प्रोपियानो बैक्टीरियम द्वारा। यही है जो विटामिन बी बारह की उत्पादन करता है यानी उत्पत्ति करता है। उसके बाद देखेंगे सात नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है। हमारा सात नंबर क्वेश्चन है कि किस विकर से डीएनए के विशेष स्थानों पर काटा जाता है। किस विकर से डीएनए के विशेष स्थानों पर काटा जाता है? तो किस विकर से डीएनए के विकर स्थानों से काटा जाता है? तो इसका है restriction endonuclease, restriction restriction endonuclease में। ठीक है दोस्तों, तो हम लोग अगला क्वेश्चन देखेंगे। हमारा आठ नंबर क्वेश्चन है, प्रतिबंध एंजाइम की खोज, प्रतिबंध एंजाइम की खोज किसने की? तो स्मिथ एवं नाथन्स ने, स्मिथ एवं नाथन्स ने। प्रतिबंध एंजाइम की खोज किसने की? तो स्मिथ एवं नाथन्स ने। ठीक है दोस्तों, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्री खरपतवार से निष्कासित एगेरोस का प्रयोग होता है। निष्कर्षित एगरोस का प्रयोग होता है तो समुद्री खरपतवार से निष्का निष्कर्षित एग, एगरोस का प्रयोग होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा जैम इलेक्ट्रोफोरेसिस, जैम इलेक्ट्रोफोरेसिस। क्या हो जाएगा? समुद्री खरपतवार से खरपतवार से निष्कर्षित एरो एगोरोस का प्रयोग जैम इलेक्ट्रोफोरेसिस में होता है। ठीक है दोस्तों, eco R I eco R I restriction endonuclease, इसमें इको से तात्पर्य है, इको आर आई में इको से क्या तात्पर्य है? तो इको आर आई में इको से कोलाई का तात्पर्य है। क्या चीज का? कोलाई। उसके बाद कह रहा है प्रतिबंध, प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएजेज का प्रयोग पुनर्योगज डीएनए तकनीक में व्यापक रूप से किया जाता है। ये प्राप्त किए जाते हैं तो कथी से प्राप्त किए जाते हैं? तो जीवाणु कोशिका से। कथी से दोस्तों? जीवाणु कोशिका से। ठीक है दोस्तों, हम लोग अगला क्वेश्चन देखेंगे। हमारा बारह नंबर क्वेश्चन हो गया, निम्न में से कौन सा अनुवांशिक अभियांत्रिकी में प्रयुक्त होता है? निम्न में से कौन सा है जो अभियांत्रिकी अनुवांशिक अभियांत्रिकी में प्रयुक्त होता है? तो हो गया प्रतिबंधन एंडो एंडोन्यूक्लिएज। ठीक है, क्या हो गया? प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज। उसके बाद हमारा तेरह नंबर क्वेश्चन है कि जेनेटिक इंजीनियरिंग में किसे वाहक के रूप में प्रयोग किया जाता है? जेनेटिक इंजीनियरिंग में किसे वाहक के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो प्लाज्मिड का। किसका? प्लाज्मिड का। जेनेटिक इंजीनियरिंग में प्लाज्मिड का वाहक के रूप में प्रयोग किया जाता है। उसके बाद का क्वेश्चन है, जेनेटिक इंजीनियरिंग में डी में रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का कार्य है। जेनेटिक इंजीनियरिंग में रिस्ट्रिक्शन एंजाइम का कार्य क्या है दोस्तों? तो डीएनए को विशिष्ट स्थानों पर काटना, डीएनए को विशिष्ट स्थानों पर काटना। उसके बाद हमारा क्वेश्चन है, निम्न में से प्रतिबंधन एंजाइम है, निम्न में से प्रतिबंधन एंजाइम है, तो हम लोगों का आंसर है eco R two, eco R two. ठीक है दोस्तों, उसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन हो जाएगा, हमारा अगला क्वेश्चन क्या है?
प्लाज्मिड क्या है दोस्तों? टी प्लाज्मि टी वन प्लाज्मिड अनुवांशिक इंजीनियरिंग में प्रयुक्त होता है, जब प्राप्त होता है तो हमारा आंसर हो जाएगा एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेसियम, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेसियम। उसके बाद क्वेश्चन है सत्रह नंबर कि प्रथम ट्रांजे ट्रांसजेनिक फसल थी, तो प्रथम ट्रांसजेनिक फसल थी तो कौन सा हो गया? तो तंबाकू हो गया। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया कि मोनोक्लोनल मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज है, तो क्या है मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज? तो हो गया सेक्रोमाइसेम। क्या हो गया? सेक्रोमाइसेम। उसके बाद हम लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारा क्वेश्चन हो गया कि जैव प्रौद्योगिकी द्वारा उत्पन्न कैंसर के उपचार में, जैव प्रौद्योगिकी द्वारा उत्पन्न उत्पन्न कैंसर के उपचार में प्रयुक्त होने वाली औषधि है, तो हमारा आंसर हो जाएगा इंटरफेरॉन। क्या हो जाएगा? इंटरफेरॉन। उसके बाद अगला क्वेश्चन है बीस नंबर, बीस नंबर का क्वेश्चन है जीन क्लोनिंग के दौरान जीन की जीन टैक्सी इनमें से कहलाता है, तो कौन सा है जो जीन क्लोनिंग क्लोनिंग के दौरान जीन टैक्सी कहलाता है? तो हमारा बीस नंबर का आंसर हो जाएगा प्लाज्मिड। क्या कहेगा कहलाता है? तो प्लाज्मिड कहलाता है। याद रखेंगे दोस्तों, प्लाज्मिड। जीन टैक्सी क्या कहलाता है? तो प्लाज्मिड कहलाता है। उसके बाद है ईस्ट एक महत्वपूर्ण स्रोत है, तो ईस्ट क्या कौन सा स्रोत है? तो एक महत्वपूर्ण स्रोत है, स्रोत है, लेकिन कैसे? तो रा, राइबोफ्लेविन का, किसका है? तो राइबोफ्लेविन का ईस्ट एक महत्वपूर्ण स्रोत है। उसके बाद एड्स के लिए स्क्रीनिंग परीक्षण है, एड्स एड्स के लिए स्क्रीनिंग परीक्षण है, तो क्या है दोस्तों? एड्स, तो एलिसा, एड्स है तो एलिसा। ठीक है दोस्तों। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया कि हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अल्जीमर रोग मनुष्य में निम्न की कमी से संबंधित है, तो अल्जीमर रोग जो है क्या चीज़ की कमी से हो जाती है दोस्तों? तो अल्जीमर रोग जो है, अल्जीमर रोग जो है, तो हमारा दोस्तों क्वेश्चन था कि अल्जीमर रोग मनुष्य में निम्न की कमी से होती है, तो किसके कमी से होती है?
तो एसिटा, एसिटाइल कोलिन से। किसकी कमी से? तो एसिटाइल कोलिन से। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवन चिकित्सा उपयोग है। तो जीवन चिकित्सा किससे उपयोग है दोस्तों? तो हमारा क्वेश्चन होगा ए डी ए अडा से। इसको अडा पढ़ेंगे, लेकिन इसका शुद्ध रूप है ए डी ए। उसके बाद है एलिसा टेस्ट किस रोग की पहचान के लिए होता है? एलिसा टेस्ट जो है किस रोग के पहचान के लिए होता है? तो हमने इससे पहले जो क्वेश्चन पढ़े हैं उसमें ये दिया हुआ है किसके लिए है? तो एलिसा जो हो गया एड्स के लिए है। उसमें दिया होता है कि एड्स के लिए किस परीक्षण का प्रयोग किया जाता है, तो हम लोग मारे थे एलिसा, लेकिन इसमें पूछ रहा है एलिसा टेस्ट किस रोग की पहचान के लिए होता है, तो एड्स के लिए। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न कपास का बलबन बलबम है। कपास का बलबम क्या है दोस्तों? तो हो गया हमारा ए तथा बी दोनों हो जाएगा। ए हो गया C R I A C, C R I one A C, उसके बाद C R I two A B. ठीक है दोस्तों। उसके बाद हमारा क्वेश्चन है, पृथ्वी की सतह से संबंधित कारक कहलाते हैं। तो पृथ्वी के सतह से जो संबंधित कारक है वो क्या कहलाएंगे? तो टोपोग्राफिक। क्या कहलाएंगे? टोपोग्राफिक। ठीक है दोस्तों, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से आंशिक मूल परजीवी, निम्न में से आंशिक मूल परजीवी है क्या है? तो हमारा आंशिक मूल परजीवी जो है चंदन है। ठीक है दोस्तों, आंशिक मूल परजीवी क्या है? तो चंदन है। मानव जनसंख्या का अध्ययन कहलाता है। मानव जनसंख्या का अध्ययन क्या कहलाता है दोस्तों? तो डोमोग्राफी, डेमोग्राफी। उसके बाद है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कि जब जन्म दर मृत्यु दर से दर के बराबर हो तब यह क्या है? तो प्लेटियो अवस्था है। क्या है? प्लेटियो अवस्था है। जन्म दर जो है मृत्यु दर से बराबर होगा तो प्लेटियो अवस्था हो जाता है। उसके बाद का क्वेश्चन है हमारा, देखेंगे हम लोग। उसके बाद का क्वेश्चन, जब जन एक मिनट, जब अधिक लवण सांद्रण, जब अधिक लवण सांद्रण वाली क्षारीय मृदा के उगने के पौधे हैं तो क्या हो जाएगा? इकतीस का आंसर। तो इकतीस का अधिक लवण सांद्रता वाली क्षारीय मृदा से में उगने वाले पौधे हैं, तो कौन सा पौधे हैं? तो हमारा हो गया लवना, लवणोद्भिदी। क्या हो जाएगा? लवणोद्भिदी। उसके बाद हमारा क्वेश्चन है कि कौन सा पौधा मैंग्रोव, कौन सा पौधा मैंग्रोव क्षेत्र में पाया जाता है? तो कौन सा पौधा है दोस्तों? तो साइफो साइजोफोरा, साइजोफोरा पौधा जो है मैंग्रोव क्षेत्र में पाया जाता है। उसके बाद मेरा मतलब अब हम लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीटी से उत्पन्न क्राई प्रोटीन किस लार्वा के लिए विषैला होता है? बीटी से उत्पन्न क्राई प्रोटीन किस लार्वा के लिए विषैला होता है? तो टे, टेबेको बड टेबेको बडवर्म, कौन सा लार्वा? तो टेबेको बडवर्म के लिए। उसके बाद है वायु द्वारा स्थानांतरित मृदा होती है। वायु द्वारा स्थानांतरित मृदा जो है वो क्या होती है? तो इओलिन, इओलिन होती है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद प्रे प्रेइंग मेंटिस, मेंटिस एक अच्छा उदाहरण है। तो प्रेइंग मेंटिस एक अच्छा उदाहरण है। तो प्रेइंग मेंटिस किसके लिए अच्छा उदाहरण है? तो हम लोग याद रखेंगे कि कैमोफ्लैग, कैमोफ्लैग। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी डी एन ए में दो न्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी कितनी होती है? बी डी एन ए में दो न्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी तीन दशमलव चार ए एंगस्ट्रॉम होती है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद क्वेश्चन हो गया हमारा, निम्नलिखित निम्नांकित में समापन कूट कौन है? निम्नांकित में समापन कूट कौन है? तो कूट पूछ रहा है यहाँ, तो हम लोग देखेंगे कि कौन सा कूट है। यू ए ए है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद ये सभी जो है एक दूसरे से संबंधित है, यू ए ए किसी से संबंधित नहीं है। उसके बाद देखें डी एन ए द्विकुंडली की विशेषता निम्नांकित में क्या है? द्विकुंडली की विशेषता निम्नांकित में क्या है? तो पूरक तथा प्रति समानांतर, समानांतर, ठीक है, पूरक तथा प्रति समानांतर। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, मनुष्य का अवशोषी अंग निम्नांकित में बताए। मनुष्य का अवशोषी अंग निम्नांकित में बताए, तो हमारा होगा पेल्विक, क्या हो गया? पेल्विक। उसके बाद है आर्कियोटोरिक्स, आर्कियोप्टेरिक्स, आर्कियो आर्कियोप्टो ओप्टेरिक्स किस काल में पाया जाने वाला पक्षी था? तो आर्क आर्कियोप्टेरिक्स किस काल में पाया जाने वाला पक्षी था? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा जुरासिक, जुरासिक काल में पाया जाने वाला पक्षी का नाम आर्कियो आर्कियोप्टिक्स ओ आर्कियोप्टेरिक्स। आर्कियोप्टेरिक्स पक्षी जो है जुरासिक काल में पाया जाने वाला पक्षी था। उसके बाद है जीवाश्म के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो जीवाश्म के अध्ययन को हम लोग पैलियोन्टोलॉजी पैलियोन्टोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? जीवाश्म के अध्ययन को पैलियोन्टोलॉजी कहते हैं। उसके बाद हमारा लास्ट क्वेश्चन हो गया, राइबो राइबोन्यूक्लियाइड न्यूक्लियोटाइड को निम्नांकित में कौन परिभाषित करता है? राइबोन्यूक्लियोटाइड को निम्नांकित में कौन परिभाषित करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा राइबोस शर्करा प्लस नाइट्रोजीनस क्षार, राइबोस शर्करा प्लस नाइट्रोजीनस क्षार। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ दोस्तों, हम लोगों के चैनल से आप लोग जुड़े रहे और अच्छा लगे तो लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। इसी तरह हम आप, मैं आप लोगों को सारा क्वेश्चन देता रहूँगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो के वीडियो देखने के लिए थैंक्स।